अब बात करेंगे ऊना जिला की, जहाँ बसौली गाँव में पुलिस ने छापेमारी करते हुए नकली और प्रतिबंधित दवाओं का बड़ा जखीरा बरामद किया है। पुलिस जाँच में गाँव के पास ही झाड़ियों में बड़ी मात्रा में जलाए हुए दवाओं के रैपर भी मिले हैं। आरोपी ने दवाइयाँ चार से पाँच अलग अलग स्थानों पर जलाई है। इसके अलावा मशहूर दवा कंपनियों के नाम से छपे रैपर के रोल भी बरामद किए गए हैं। दवाई तैयार करने से जुड़े जरूरी उपकरण भी पुलिस के हाथ लगे हैं। पुलिस की भनक लगते ही आरोपी पहले ही फरार हो गया था। पुलिस द्वारा साझा की गई सूचना के अनुसार आरोपी उत्तर प्रदेश का निवासी है और करीब 25 साल से यहां रह रहा था। आरोपी की धरपकड़ के लिए पुलिस टीमें अलग अलग स्थानों पर दबिश दे रही है। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक संजीव कुमार भाटिया ने कहा कि मामले की जाँच की जा रही है। मौके से बरामद की गई सभी दवाइयाँ कब्जे में ली गई है, जिन्हें जाँच के लिए फॉरेंसिक लैब भेजा जाएगा। जली हुई दवाइयों को भी कब्जे में लेकर जाँच की जा रही है।
सूचना मिली थी कि यहाँ पे बसोली नामक स्थान पर नकली दवाइयों का जो धंधा होता है और इस पर जो है वो एस एच ओ सदर ऊना और ड्रग्स की ड्रग्स इंस्पेक्टर की टीम जो है मौका पाई है और यहाँ पर पूरे इलाके की जो गहन छानबीन की जा रही है और मौका से हमें कुछ जली हुई दवाइयों के रैपर भी मिले हैं और इस बारे में जो है वो पूरे इलाके की गहन छानबीन की जा रही है।